नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल्स। चैनल नंबर 10 पर हम हाजिर हैं लेकर अपनी आज की ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन जो कि इंक्लूसिव क्लासरूम की है। समावेशी कक्षा की जब बात होती है तो हम जानते हैं कि वो कितनी महत्वपूर्ण है। तो हम अपना आज का ये सत्र शुरू करते हैं जो कि सोशल साइंस का है और इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं Water Resources, जल स्रोतों के बारे में हम बात करेंगे जो कि हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है, अभिन्न हिस्सा है और हमारी एक ऐसी प्राकृतिक आवश्यकता जिसके बिना जीवन संभव नहीं है। But before we begin this important session, I would like to share the announcement of G twenty. We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leader Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो ये एक संदेश जी ट्वेंटी का जो मैंने आप सबके साथ साझा किया, इसके साथ हम अपना सत्र शुरू करते हैं। आप स्क्रीन पर मेरे साथ देख रहे हैं, मिस मधु ने स्क्रीन साझा किया हुआ है। मधु नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मधु इंटरप्रीटर है और आज हम जो भी पढ़ेंगे, जो भी डिस्कस करेंगे, उसे ये साइन लैंग्वेज में इंटरप्रीट करेंगी। So let's begin this interactive session. You can also be a part of it. If you have any questions or queries regarding this chapter, you can uh, call 8800440559. This is the telephone number. With the help of it, you can connect with us directly. Uh, और हमारे जो एक्सपर्ट हैं वो आपके प्रश्न का उत्तर देंगे, आपकी जिज्ञासा जो है उसको uh, बताएंगे कि कैसे उसको आप uh, जान सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में है मिस नम्रता अमर, आप सीनियर स्पेशल एडुकेटर हैं and governing board member Manovikas charitable society. तो नम्रता जी आपका स्वागत है, नमस्कार, बहुत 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 इंपॉर्टेंट चैप्टर है, Water Resources की हम यहाँ बात कर रहे हैं।
नमश नमस्कार राहुल।
तो कैसे क्लास टेंथ का चूंकि है, बच्चे काफ़ी बड़े हो चुके हैं क्लास टेंथ में, वाटर को काफ़ी समय से यूज़ करते हुए आ रहे हैं, वाटर की इंपॉर्टेंस को भी वो समझ ही चुके होंगे, बट फिर भी क्लास टेंथ के लेवल पर यदि हम बात करें तो how important this chapter is and how we can you know interpret in the inclusive classroom.
So inclusive classroom की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे प्रकार के बच्चे होंगे क्लास में, जैसे विजुअली इम्पेयर्ड बच्चे होंगे, जिसमें लो विजन बच्चे होंगे, टोटली ब्लाइंड बच्चे होंगे, हियरिंग इम्पेयर्ड बच्चे होंगे, आईडीडी यानी इंटेलेक्चुअल एंड डेवलपमेंटल डिसेबिलिटीज़ के बच्चे होंगे और हमारे पास गिफ्टेड बच्चे भी होंगे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक इंक्लूसिव क्लासरूम में टीचर के ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि वो इन सब बच्चों को साथ लेकर चले।
हम्म।
तो इनको साथ लेने के लिए टीचर को थोड़ा सा पहले होमवर्क करना पड़ता है, थोड़ी सी प्रिपरेशन करनी पड़ती है, ताकि क्लास में जो टॉपिक कवर कर रहे हैं वो इजीली सारे बच्चों को समझ आ जाए। जैसा आपने कहा, पानी हमारे जीवन का बहुत ही अभिन्न अंग है।
जी।
क्या आपको मालूम है पृथ्वी पर कितना पानी है?
मतलब पानी की यदि बात करें तो जहां भी हम देखते हैं चारों तरफ पानी ही है, समुद्र ही है, और उस हिसाब से तकरीबन सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा तो पानी ही पानी है।
लेकिन इसमें से हमारे यूज़ करने लायक पानी,
हम्म, ये ये आपने बहुत ही टफ सवाल पूछ लिया है मुझसे क्लास 10th के हिसाब से। हालांकि ये बहुत सरल है, बहुत कम पानी है, सिर्फ तीन प्रतिशत पानी है जो हमारे पीने योग्य है, जिसकी हमें आवश्यकता है।
तो जब हम बात कर रहे हैं कि पृथ्वी पर पानी ही पानी है और 70 परसेंट पानी है, ये कंसेप्ट हम अपने विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों को कैसे दे सकते हैं?
हम्म। हम्म, जी।
कुछ आइडिया है?
आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि आ, हम ये कर सकते हैं कि उन्हें कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई जाएं जो कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल का हिस्सा हो।
सो, मैं आपकी मदद कर देती हूँ इस चीज़ में।
चलिए ठीक है, ठीक है,
आ, ये देखिए, ये एक वर्ल्ड मैप है।
ओके
वर्ल्ड मैप की बात हम करें तो इसमें से जैसे 71 परसेंट आपने कहा पानी है और 39 परसेंट थर्टी परसेंट हमारा लैंड एरिया है।
जी। जी। हम्म।
इसमें देखिए मैंने इसको मॉडिफाई किया है और लैंड एरिया को हमने टेक्टाइल बना दिया है मिट्टी से। आप छू के देख सकते हैं इसमें।
ठीक है। जी।
और जो प्लेन एरिया होगा वो वाटर एरिया होगा। तो हम बच्चों को बता सकते हैं कि जो मिट्टी वाला एरिया है ये कॉन्टिनेंट्स हैं जहाँ पे हम लोग रहते हैं, एंड जो प्लेन एरिया है ये सारा वाटर एरिया है, सी लेवल है।
ठीक है। हम्म, तो यानी कि नक्शे की मदद से हम हमने उसे टेक्टाइल बना दिया है।
राइट, नक्शे की मदद से हम इसे बता सकते हैं। ऐसे ही क्लास में कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको देखने में दिक्कत आती है, दृष्टि बाधिता होती है, उनके लिए भी मैंने मॉडिफिकेशन किया है।
हम्म।
आप इस मैप में देखिए, इसमें हमने इसको वाटर लेवल को हाईलाइट कर दिया है, इसको डार्क कर दिया है।
हम्म।
तो जो लो विजन वाले बच्चे हैं उनको बड़े आसानी से ये अंतर समझ आएगा कि कॉन्टिनेंट्स क्या हैं और सी क्या है, ओशन क्या है।
हम्म, ठीक है,
तो इस तरीके से हम बहुत आसानी से इस चीज़ को हाईलाइट कर सकते हैं और बच्चों को अंतर पता करा सकते हैं कि पानी क्या चीज़ है, कैसे इसका कंसेप्ट देंगे हम लोग।
ठीक है, ठीक है। तो चलिए, ये तो हुई बात कॉन्टिनेंट्स की और कितना पृथ्वी पर पानी उपलब्ध है। तो चलिए आज पाठ शुरू करें।
हम पाठ शुरू करते हैं।
चलिए।
तो हम जब Water Resources की बात कर रहे हैं, इसमें कुछ मुख्य बिंदु हैं जिसके ऊपर हम इस चैप्टर में बात करेंगे।
हम्म।
Water scarcity and need of water conservation and management. जैसा हमने देखा पानी तो सब जगह है, लेकिन उसमें से यूज़ करने वाला पानी सिर्फ थ्री परसेंट है।
जी।
तो हमें पानी का कंजर्वेशन करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। कैसे कंजर्व करेंगे हम इस पानी को, इसके ऊपर हमें अपने बच्चों को अलग-अलग आइडियाज़ लेने चाहिए उनसे और उनको बताना चाहिए कि वर्केबल प्रोजेक्ट्स क्या हैं जो कर सकते हैं।
हम्म।
ऐसे में कुछ गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स होते हैं जो इस चीज़ के ऊपर काम करती है।
जी।
हमारे पास पानी के सोर्सेज हैं रिवर्स, और क्या है?
हम्म।
ग्लेशियर्स,
ग्लेशियर्स भी पानी का स्रोत है।
लेक्स, पॉन्ड्स।
बिल्कुल। हम्म।
पॉन्ड्स तो मैन मेड होता है, वेल है, वेल भी मैन मेड होता है।
हम्म। वेल। जी।
नेचुरल रिसोर्स में आती है रेन, जो बहुत अच्छा पानी है, लेकिन आजकल पॉल्यूशन की वजह से वो भी पॉल्यूटेड हो गया है।
हम्म। जी जी।
तो इस सब पानी को जो नेचुरली हमें मिला है, उस सारे पानी को हम कैसे कंजर्व करेंगे, इसके बारे में ये पूरा चैप्टर है।
हम्म। ठीक है।
इसमें हमारी गवर्नमेंट की तरफ से और वर्ल्ड वाइड कुछ मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसके द्वारा वो पानी को हैंडल करते हैं, मैनेज करते हैं और हमारे यूज़ करने के लायक बनाते हैं इन चीज़ों को।
ओके। ठीक है।
तो ये हम अपने जो स्पेशल नीड बच्चे हैं उनके लिए हम क्या कर सकते हैं, उनके लिए हम उनको ऑडियो विजुअल मोड में ये चीज़ें दिखा सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाऊंगी जिसमें डैम्स के बारे में बताया गया है। डैम्स पहले सिर्फ पानी को रिजर्व करने के लिए यूज़ होता था, लेकिन अब डैम से हम बिजली बनाते हैं, डैम से हम वहाँ रिसोर्स टूरिज़्म को ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है, वहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स कराए जा रहे हैं।
हम्म। जी।
एंड इरिगेशन के लिए जो आप जानते हैं हमारा जो देश है वो रूरल क्या कहते हैं इरिगेशन पे, एग्रीकल्चर पे ज़्यादा बेस्ड है, तो उसको इन्हेंस करने के लिए ये डैम्स यूज़ होते हैं।
जी। हम्म।
तो मैं आपको दिखाती हूँ इस बारे में,
ठीक है।
वो दिखाएंगे। हाँ।
चलिए एक्सप्लेन कर देते हैं हम ये।
तो आप देखिए ये हमारे 10 इम्पॉर्टेंट डैम्स के बारे में एक वीडियो है, छोटा सा वीडियो है। इसमें देखेंगे उन्होंने डैम के थ्रू पूरा पानी को रिजर्व कर लिया है, रोक लिया है एंड इस पानी को धीरे धीरे अपनी यूटिलाइजेशन के हिसाब से यूज़ करते जाते हैं। और एक हाइट से जब हम पानी को डालते हैं तो उसके प्रेशर से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनती है।
हम्म।
नीचे टरबाइन होता है, टरबाइन से हम पानी को बिजली में कन्वर्ट कर देते हैं और हमारी बहुत सारी पॉपुलेशन इसका फ़ायदा उठा सकती है।
हम्म।
ऊपर जो पानी कलेक्ट हुआ है वो हम इरिगेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी कर सकते हैं।
जी।
इसीलिए आजकल डैम्स को मल्टीपर्पज़ रिवर प्रोजेक्ट्स बोला जाता है।
ओके।
तो ये मेजर मेजर डैम्स हैं जो आप वीडियो के थ्रू अपने बच्चों को दिखा सकते हैं और उनको इससे बड़ा अच्छा लाइव एक एक्सप्रेशन एक्सपीरियंस हो जाएगा इनको देखने का।
ठीक है। जी। ठीक है। चलिए तो आगे बढ़े।
आगे चलते हैं। अभी जैसा हमने बात करी कि हमारे देश में बहुत सारी रिवर्स हैं और उस रिवर का पानी बहता रहता है और जाके समुद्र में मिल जाता है।
जी। हम्म।
समुद्र का पानी होता है खारा, लेकिन उस खारे पानी को हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं।
जी। हम्म।
तो रिवर को ही, रिवर के पानी को यूज़ करने के लिए हर रिवर पर ये मेजर डैम्स बनाए गए हैं।
ठीक है।
अब हम अपने विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों को कैसे रिवर के बारे में बताएंगे वो मैं आपको दिखाना चाहूँगी।
ठीक है।
तो अगेन हम बात करते हैं, अगर हमारी क्लास में लो विजन बच्चे हैं तो उनके लिए हम रिवर्स को कैसे दिखाएंगे।
जी। ठीक है।
आ, ये हम इंडिया के मैप में आ जाते हैं।
ठीक है।
इस मैप में देख रहे हैं आप, मैंने इंडिया की बाउंड्री को हाईलाइट किया है पिंक, ब्राइट पिंक कलर से, ताकि वो नेबरिंग कंट्रीज से डिस्टिंग्विश हो सके और बच्चे उसको पहचान सके कि ये भारत का नक्शा है।
ठीक है। ठीक है।
और इसमें मैंने अलग-अलग रिवर्स को, अभी मैंने बहुत सारे रिवर्स दिखा दिए हैं, लेकिन जब टीचर इनको कराएंगे तो एक बार में एक ही रिवर के बारे में बताएंगे और वो हम इसमें मार्क करेंगे किसी भी डार्क कलर से, ताकि बच्चे उसको आइडेंटिफाई कर सकें।
ठीक है। ठीक है। देख सकें, ठीक है।
हाँ जी, ये आप देखिए।
अ, एक यहाँ पर अ, जो है नम्रता जी सवाल उठता है, अ, लो विजन की हमने बात की, जो बच्चे दृष्टिबाधित हैं उनके लिए हमें क्या अ, कुछ एम्बोस्ड बनाना होगा ऐसे ही?
हाँ जी, उसके लिए हम टीचर हाथ से घर में बना सकती हैं, सिर्फ एक फेविकॉल चाहिए, एक ऊन चाहिए और टीचर घर में ही एम्बॉस बना सकती है।
जी।
अदरवाइज़ इंस्टीट्यूट्स के पास एम्बॉसिंग मशीन होती है, उससे भी वो बना सकते हैं।
जी।
मैंने तो घर में ही बनाया है।
ठीक है।
आ, हम दोबारा से मैप में आते हैं। ये मैप में देखिए हमने अगेन बॉर्डर बना दिया है इंडिया का एंड अलग-अलग रिवर्स पे मैंने इनमें डैम भी बना दिया है, तो बच्चों को इसको छू कर समझने में बहुत आसानी हो जाएगी।
हम्म।
आ, अगर आपको ध्यान से दिखाई दे रहा है,
बिल्कुल, ये मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर डैम का ये आपने कुछ एक मोती जैसा लगा दिया है।
मोती मैंने लगा दिया है और ऊन के छोटे से पतले से धागे से मैंने रिवर्स बनाई हैं और बाउंड्री बनाई है।
जी। जी।
तो बहुत आसानी से टीचर इस टॉपिक को या किसी भी टॉपिक को मॉडिफाई कर सकती है, अडेप्ट कर सकती है हमारे चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स के लिए।
जी। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अभी और इस चैप्टर में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है हमारे लिए।
तो अब हम जानेंगे, हम आईसीटी की ओर गए हैं। जब से हमारा लॉकडाउन लगा है, सारी दुनिया डिजिटल हो गई है, तो शिक्षा कैसे इस क्षेत्र में पीछे रह सकता है।
हम्म। जी। <laughs> जी, जी, बिल्कुल।
तो शिक्षा के क्षेत्र में NCERT ने बहुत अच्छा काम किया है।
हम्म।
एक दीक्षा पोर्टल है, तो हम दीक्षा पोर्टल के थ्रू भी स्पेशल नीड बच्चों को बहुत अच्छे से इन चीज़ों को करा सकते हैं।
जी। ठीक है।
आ, ये हम NCERT की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे जब हम जाएंगे तो यहाँ एक्सप्लोर दीक्षा है, आप एक्सप्लोर दीक्षा पे जाएंगे।
वेबसाइट जो है प्रोसेस हो रही है, तो आप दीक्षा पोर्टल के बारे में जानते ही हैं और यदि आपने चेक नहीं किया है तो उसे आज ही सर्च करें। उस पर इतना काम का कंटेंट है, इतना ज़्यादा मुझे लगता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो, सभी टीचर्स का वहाँ पर योगदान है, सभी शिक्षाविदों का जो यहाँ पर दिन रात लगे हुए हैं। और जब से, जैसा अभी आपने भी कहा कि लॉकडाउन के बाद से जो काया पलट हो गई है, वाकई में वो बिल्कुल ट्रांसफॉर्मिंग फेज था जिसकी वजह से तमाम सारी चीज़ें बेहतर हो पाई। और मैं ये भी जा-, जानना चाह रहा था आपसे कि जैसे ये बहुत घरेलू चीज़ बढ़िया लाई लेकर आई आप, ऊन सभी घरों में मिलती है, जो है बहुत आसानी से उसको एम्बोस बनाया जा सकता है किसी भी चीज़ को। लेकिन जैसे दृष्टिबाधित जो बच्चे होते हैं उनके लिए चूँकि डैम को दिखा पाना, जैसे अभी हमने एक वीडियो की बात की, ऑडियो वीडियो फिल्म की बात की, कैसे उनको एक रियल लाइफ एक्सपीरियंस दिया जा सकता है? अगर यदि हम उनको कहीं आउटिंग पर नहीं ले जा सकते हैं तो वो थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा मुझे लगता है, वो कैसे हो सकता है ये मैं जानना चाह रहा था आपसे।
तो हम अभी शायद नेटवर्क का थोड़ा इशू है, हम दीक्षा पोर्टल पर जा नहीं पा रहे हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ, दीक्षा पोर्टल पे जाएंगे, वहाँ आप क्लास वाइज जा सकते हैं, क्लास में आप सब्जेक्ट वाइज जा सकते हैं।
जी। जी।
वहाँ पर आपको ई कंटेंट मिलता है, ई बुक मिलती है।
हम्म।
इस बुक को एक्सेसिबल बनाने के लिए कुछ फीचर्स डाले गए हैं दीक्षा पोर्टल में, जैसे आप कंटेंट को इनलार्ज कर सकते हैं, बड़ा हो जाएगा सारा कंटेंट। आप उसको ऑडियो मोड में भी सुन सकते हैं, आपके पास ऑडियो मोड में भी पूरा कंटेंट मिलेगा।
जी।
प्लस आप उसको हाईलाइट कर सकते हैं, आप उसको अंडरलाइन कर सकते हैं। जो हमारे चिल्ड्रन विद एएसडी हैं, चिल्ड्रन विद आईडीडी हैं, उनके लिए हमें एक और चीज़ जो करनी चाहिए वो है ये, यानी हम अपने टॉपिक को पूरी किताब ना पढ़ाकर, पूरा चैप्टर ना पढ़ाकर हम उसमें कुछ चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ों को हाईलाइट कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन कितना इम्पोर्टेंट है।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
सो, इसमें हमने जैसे इसमें मैंने दिखाया है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैंने पर्पल कलर से हाईलाइट करी हैं और कुछ चीज़ें हैं जो मैंने येलो कलर से हाईलाइट करते हैं।
जी।
डिपेंडिंग ऑन कि वो कितना इम्पोर्टेंट चीज़ है, हम बच्चों के लिए इसको अडेप्ट कर सकते हैं और उनको दिखा सकते हैं।
ठीक है।
ये स्पेशली काम आता है आईडीडी के बच्चों के साथ जो कि स्लो लर्नर्स होते हैं, जो हमारे एएसडी हैं और एसएलडी के बच्चे यानी स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी के बच्चे, उनके लिए हम ये वाला मॉडिफिकेशन कर सकते हैं।
ठीक है। हम्म, हम्म। हम्म।
उन्हें पूरा कंटेंट पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए हम कंटेंट को थोड़ा समराइज़ कर सकते हैं, कंसाइज बना सकते हैं और उनको हम बुलेट्स में प्रेजेंट कर सकते हैं उनके लिए। तो इस तरीके से हमारे जो एसएलडी के बच्चे हैं, स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी के बच्चे हैं, आईडीडी के बच्चे हैं, उनके लिए हम कंटेंट को मॉडिफाई कर सकते हैं।
हम्म। ठीक है।
चलिए ब्रेल अ, भी है इसमें और साइन लैंग्वेज भी मैं देख पा रहा हूँ जैसा कि हमारी प्रेजेंटेशन में मेंशन है। तो इनका फर्दर यूजेज कैसे हो सकता है?
सो ब्रेल सिक्स डॉट्स का कॉम्बिनेशन है जो एम्बॉस हो जाता है।
जी। हम्म।
ये टोटली ब्लाइंड बच्चों के लिए ज़्यादा काम आता है या जिसको बहुत ज़्यादा लो विजन की प्रॉब्लम है वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं।
हम्म। ठीक है।
आ, इसके लिए बीआरए और एनएबी एक ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ब्रेल में बुक्स बनाती हैं, वो सब जगह all over pan India provide कराते हैं।
जी। जी।
जिसको भी आवश्यकता हो वो अपने स्कूल के लिए ये ब्रेल बुक्स अलवे मंगा सकते हैं।
हम्म।
ब्रेल बुक्स पढ़ने में, कैरी करने में बहुत भारी हो जाती हैं क्योंकि एक ही चीज़ को लिखने में बहुत टाइम लगता है।
बिल्कुल।
तो इसके लिए हमारी नई टेक्नोलॉजी आई है जिसको बोलते हैं डेजी ई बुक है। डेजी ई बुक एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, उसमें आप ई कंटेंट ले लेते हैं और बच्चे उसको फॉरवर्ड करके बैकवर्ड करके पूरे चैप्टर को पढ़ सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज एक एक लाइन को पढ़ सकते हैं, एक एक वर्ड को कर सकते हैं एंड स्पेल आउट भी कर सकते हैं चीज़ों को। तो डेजी ई बुक हमारे विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों के लिए एकदम रिवोल्यूशनरी थिंग है, इसको आप ज़रूर अपने स्कूल में इंक्लूड करिएगा। एंड जहाँ तक आप बात कर रहे हैं इंडियन साइन लैंग्वेज की, तो ये तो हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी में आ गया है कि इंडियन साइन लैंग्वेज अब हर स्कूल में सिखाई जाएगी और सबके लिए ये कंपलसरी हो गया है। आप देख सकते हैं हमारे इंटरप्रेटर मैम कितने अच्छे से साइन लैंग्वेज में सारी चीज़ें समझा रही हैं।
जी।
और जब हमारे बच्चे आपस में बातचीत करेंगे इंडियन साइन लैंग्वेज में तो बहुत मज़ा आएगा, टीचर को भी शोर सुनाई नहीं देगा और बच्चे अपना काम भी कर लेंगे।
<laughs> जी, जी, बिल्कुल। लेकिन उसमें एक सबसे अच्छी बात ये होगी कि अ, जब बर्थडे सेलिब्रेट होगा तो भी तो भी शोर नहीं होगा, तो भी हम ये कह सकते हैं कि चलिए लेट्स क्लैप।
यस, हम बिना शोर मचाए क्लैपिंग कर लेंगे।
<laughs> चलिए। जी, जी, चलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो थोड़ा सा और मॉडिफिकेशन की बात करें तो लो विजन बच्चों के लिए हमारे पास मैग्नीफाइंग ग्लासेस होते हैं, मैग्नीफाइंग शीट्स होती हैं जो इंडिविजुअली बच्चे अपने क्लास में यूज़ कर सकते हैं।
हाँ, प्लीज़।
वो बच जैसे हम टेक्स्ट बुक लेते हैं, टेक्स्ट बुक के साथ उनके लिए हम मैग्नीफाइंग शीट्स उसको यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
और मल्टी सेंसरी लर्निंग की बात करें तो हमारे सारे ही लर्नर्स डाइवर्स हैं, तो उन डाइवर्स बच्चों को केटर करने के लिए मल्टी सेंसरी टीचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
इसमें हम ऑडियो मोड यूज़ करते हैं, इसमें हम वीडियो मोड यूज़ करते हैं। आप उनको वीडियोस दिखा सकते हैं, उनको कहानियाँ सुना सकते हैं, आप उनके साथ इनएक्शन कर सकते हैं, ड्रामा कर सकते हैं। और सबके लिए बड़ा अच्छा होता है अगर हम फील्ड विजिट पे जाएं और एक्सकर्शन करें और एक्सपीरियंस लें, तो उसमें हम अपने सारे बच्चों को एक साथ लेके जाएं, उनको वेल दिखाएं।
जी।
आजकल स्टेप वेल्स बड़ा अच्छा है, जोधपुर में जाते हैं, राजस्थान में जाएंगे, गुजरात में जाएंगे, वहाँ स्टेप वेल्स दिखाई देते हैं, पॉन्ड्स दिखाई देते हैं, वेल भी दिखाई देते हैं।
जी। जी। जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
हम उनको वहाँ ले जा सकते हैं और उनको लाइव एक्सपीरियंस करा सकते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आजकल टिहरी डैम के बारे में बहुत बातें चल रही हैं, तो वो डैम में आप देखेंगे वहाँ पे बहुत सारे वाटर स्पोर्ट्स भी हैं।
जी। हम्म।
बहुत बढ़िया इंडिया का मेरे ख्याल से काफ़ी लार्जेस्ट ये डैम बन रहा है, बन गया है।
जी।
वहाँ हम जाएंगे, सारे बच्चों की बहुत अच्छी लर्निंग होगी, वो अपने नेचर के साथ जुड़ेंगे और पानी के महत्व को और अच्छे से जान पाएंगे।
बिल्कुल। तो ये तो हुई बात हमारे चूँकि प्रैक्टिकल लर्निंग की। इसके अलावा और क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको और हाईलाइट करनी है ताकि और टीचर्स भी जान सकें कि वो जब क्लास में पढ़ाएं तो हमारे जो चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स हैं उनके लिए भी वो हेल्पफुल हो।
तो ये मैं बता ही चुकी हूँ कि कैसे हाईलाइट करना है।
हम्म।
हम मार्कर से या स्केच पेन से चीज़ों को हर इम्पॉर्टेंट वर्ड्स को, इम्पॉर्टेंट सेंटेंसेस को कर सकते हैं हाईलाइट। हम पॉइंटर्स बना सकते हैं अपने बच्चों के लिए। ग्राफिक या ड्रामेटिक प्रेजेंटेशन हो सकती है कंटेंट की। और जब हम इवैल्यूएशन करते हैं तो हमें थोड़ा सा ध्यान ये रखना होगा कि हम लॉन्ग क्वेश्चंस देने के बजाय उनको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दे दें, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दे दें, जिससे कि वो पढ़ सकें, आराम से समझ सकें और वर्किंग मॉडल्स का यूज़ कर सकें। तो वर्किंग मॉडल्स होंगे, प्रोजेक्ट्स होंगे तो बच्चों को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ आएगा। यहाँ मैं बताना चाहूँगी, दीक्षा पोर्टल पे जब हम जाएंगे, क्लास टेंथ Social Science में जाएंगे, तो वहाँ पर एक बड़ा अच्छा सा वीडियो मैंने देखा था जिसमें उन्होंने विंड मिल से वाटर एक्सकर्ट किया है ग्राउंड लेवल से, और वो वर्किंग मॉडल एक क्लास टेंथ की बच्ची ने बनाया है। तो आप इस पे ज़रूर विजिट कीजिएगा, विंड मिल के थ्रू कैसे वो आ, पानी को निकालते हैं ज़मीन से। ये बड़ा अच्छा ही प्रोजेक्ट आप देख पाएंगे NCERT की वेबसाइट पर।
जी। ठीक है, चलिए आगे बढ़े।
हाँ जी, आईसीटी की, आजकल ज़माना आईसीटी का है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का है।
जी। जी। हम्म।
तो इसमें हम जानेंगे जैसे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स हैं या रेन वाटर हार्वेस्टिंग है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग आजकल बहुत सुनने को मिल रहा है।
जी।
है क्या चीज़ रेन वाटर हार्वेस्टिंग?
हम्म।
रेन तो बहुत होती है, लेकिन अब हर जगह घर बन गए हैं, कंक्रीट जंगल बन गया है, वो सारा पानी बहकर नाली में चला जाता है।
जी। हम्म। हम्म।
तो पानी हमने देखा नेचुरल रिसोर्स तो वाटर ही है, रिवर ये रेन है, लेकिन रेन को हम कैसे वेस्ट कर देते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
बहुत बुद्धिजीवों ने इसके ऊपर ध्यान लगाया और रेन वाटर हार्वेस्टिंग का सिस्टम बनाया।
जी। जी।
यानी जब बारिश होती है, छत हम क्लीन रखते हैं और छत से पानी पाइप के थ्रू नीचे वाटर टैंक में हम कलेक्ट करते हैं और उस वाटर को हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
आजकल आरओ लगा है और बाकी सारी चीज़ें, उससे हम ड्रिंकिंग वाटर भी बना सकते हैं। अदरवाइज़ गार्डनिंग के लिए, कपड़े धोने के लिए, बाकी चीज़ों के लिए यूज़ करने के लिए हम वो रिवर से कलेक्टेड पानी, रेन से कलेक्टेड पानी को हम यूज़ कर सकते हैं। तो आईसीटी में आप इन सारी चीज़ों को यूट्यूब के द्वारा या और गूगल में वीडियोस के द्वारा देख सकते हैं।
हम्म।
तो मैंने कुछ यहाँ पे लिंक्स दिखाए हैं, आप उन लिंक्स पे जाकर मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स को भी देख सकते हैं, आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में भी इसके बारे में जान सकते हैं।
जी, और ये बिल्कुल एक प्रैक्टिकल लर्निंग होगी और जैसा कि हम जानते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में, आज जो बिल्डिंग्स भी बनती हैं काफ़ी समय से ये प्रावधान भी कर दिया गया है कि उनकी जो रूफ टॉप है उस पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग का सिस्टम पहले से ही इंस्टॉल करना होगा, वो उसके नक्शे में मेंशन होना चाहिए जो इंजीनियर्स उसको डिज़ाइन कर रहे हैं। और आजकल घर भी लोग ऐसे ही बनाने लगे हैं। इनफैक्ट मैं एक घर गया था अभी राजस्थान की, आपने जैसे बात की, जो राजस्थान का एक शहर है कोटा, जो कि पढ़ाई के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है।
ये हब है।
हाँ बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। वहाँ पर मैंने एक घर देखा, उन्होंने क्या किया हुआ है कि उनके घर में कोई भी वाटर वेस्ट है ही नहीं।
हाँ।
उन्होंने अपने घर में ही एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट भी लगाया हुआ है छत पर।
अरे वाह!
मतलब कि वो वो घर ही पूरा नेचुरली इम्पोज्ड है कहना चाहिए।
तो ज़रूर उन्होंने सोलर पैनल भी लगाया होगा।
उन्होंने सोलर पैनल भी लगाया हुआ है और उसके चारों तरफ काफ़ी सारी ग्रीनरी भी है। तो मुझे उस घर में ये चीज़ देखने को मिली कि वो जो व्यक्ति हैं वो एक तो युवा है और मुझे लगता है कई लोगों को उन्होंने रोजगार भी दिया हुआ है ग्रीन फील्ड में ही। उनके घर में जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है, कोई भी वेस्टेज है ही नहीं। इवन कपड़े भी धुलेंगे तो वो पानी भी कहीं ड्रेन में जाएगा, फिर वो मशीन में जाएगा, फिर वो फिल्टर होके किसी और जगह यूज होगा।
हम्म।
तो ये रिसाइकलिंग उनकी चलती ही रहती है। मुझे लगता है इस प्रकार के उदाहरण बहुत अच्छे होते हैं और इनको जो है हमें अपनी कक्षा में समावेश कर, कर, करना चाहिए, जैसे हमारी ये समावेशी कक्षा है।
यस, ये सो, हमारे देश की लोकेशन इतनी अच्छी है पृथ्वी पर कि हमें बहुत सन मिलता है और बहुत वाटर भी है हमारे पास, बस हमें उसका सही उपयोग करना आना चाहिए,
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी बिल्कुल, सदुपयोग बहुत आवश्यक है।
सदुपयोग।
चलिए आगे बढ़े।
तो अब हम आ जाते हैं कीवर्ड्स पर।
चलिए बिल्कुल, चलिए कीवर्ड्स पर आ गए हैं तो मैं मधु से आग्रह करूंगा कि आप इन वर्ड्स को जो कि स्क्रीन पर मेंशन भी है मैं इन्हें बता देता हूं, आप इन्हें साइन लैंग्वेज में इंटरप्रीट करें। पहला शब्द है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, दूसरा है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी और तीसरा है rain water harvesting. Thank you Madhu. और रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जैसे हमने बात की, तो जैसा अभी जो अभी हमारी जो गेस्ट है नम्रता जी, इन्होंने भी कहा कि वाटर वेस्ट नहीं होना चाहिए, अब रेन वाटर हार्वेस्ट होना चाहिए। और अब आगामी सीजन जो है हमारा, अभी चूंकि होली आने ही वाली है, कुछ समय बाद हम गर्मी को देखेंगे, फिर हम बारिश की प्रतीक्षा करेंगे, तो हम सबको तैयार भी रहना है। आज अब मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगा, चूंकि आज हमारा चैप्टर मुझे लग रहा है पढ़ाई कम प्रैक्टिकल लर्निंग ज्यादा थी, तो प्रैक्टिकल लर्निंग पर आधारित आज होमवर्क भी कुछ मिलने वाला है क्लास में?
यस, ज़रूर होमवर्क तो मिलेगा ही, क्लास है तो होमवर्क मिलेगी ही।
<laughs> चलिए जी
तो हम आते हैं होमवर्क पर।
ठीक है।
बहुत इजी और सिंपल होमवर्क है।
हम्म।
जो हमारे बच्चे हैं वो जाएंगे अपनी सोसाइटी में, अपने नेबरहुड में और वहाँ से डाटा कलेक्ट करेंगे। ये ऑफ कोर्स टीचर की गाइडेंस में होगा कि कैसे हम डाटा कलेक्शन करने वाले हैं, क्या-क्या क्वेश्चन होना चाहिए, क्वेश्चन फॉर्म बनाया जाएगा और वो कल इंफॉर्मेशन लेंगे कि हर हाउस होल्ड में कैसे पानी को यूटिलाइज किया जाता है और कैसे वो लोग वेस्ट कर देते हैं पानी को।
हम्म, जी।
बहुत लोग करते हैं और उनको समझ नहीं आता है। जब हम डिस्कस करते हैं तो समझ आता है कि बहुत पानी वेस्ट हो रहा है हमारे हाथों से। सिर्फ ये डाटा कलेक्ट करना नहीं है, हमें ये भी देखना है कि क्या मेजर्स होने चाहिए ताकि हम वाटर को कंजर्व कर सकें।
हम्म।
कंजर्वेशन हमारे इंडिविजुअल लेवल पर, कंजर्वेशन हमारे फैमिली लेवल पर और कंजर्वेशन हमारी सोसाइटी के लेवल पर। अगर हम इन तीन लेवल को कवर कर लेंगे तो हमारा देश बहुत उन्नत हो जाएगा और अपने पानी को बहुत अच्छे से उपयोग कर पाएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये छोटा सा होमवर्क है जो मैं अपने छोटे छोटे बच्चों को, छोटे नहीं हैं, 10th क्लास के बड़े बच्चे हैं, जिम्मेदार बच्चे हैं, उनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ आनी चाहिए।
<laughs> जी। जी।
तो मेरे हिसाब से वो बहुत अच्छे से इस चीज़ को कर पाएंगे।
बिल्कुल, और इस प्रकार का कोई भी सर्वे छोटा नहीं होता, वो बहुत ही ज़्यादा बड़े प्रयास होते हैं और छोटे-छोटे प्रयास जैसा कि अभी नम्रता जी ने भी कहा कि आप अपनी सोसाइटी में करें, अपनी फैमिली लेवल पर करें, आप अपने फ्रेंड्स के साथ अपनी जो भी आपकी जान पहचान का सर्कल है उसमें यदि करने की कोशिश करेंगे तो ज़रूर बदलाव आएगा और ऐसे छोटे-छोटे प्रयास बड़े बनेंगे और जब कोई बड़ा प्रयास होता है तो उसका जो असर है वो भी बड़ा दिखाई देता है, वृहद जिसकी हमें आवश्यकता है। So can we have a modified homework as well?
Yes, जो हमारे सी डब्ल्यू एस एन हैं उनके लिए हमने इसमें थोड़ा सा बदलाव किया है।
जी।
एक, सी डब्ल्यू एस एन बच्चे अपने साथ सिबलिंग्स को ले जा सकते हैं, अपने भाई बहन को ले जा सकते हैं डाटा कलेक्शन के समय, या अपने फ्रेंड्स को ले जा सकते हैं।
हम्म।
दो, उनके लिए सिर्फ 10 हाउस होल्ड्स में जाकर ये डाटा कलेक्ट करना है।
हम्म।
अगर 10 हाउस होल्ड्स में आने जाने में दिक्कत है, कोई सेरेब्रल पाल्सी से ग्रसित है जिसको चलने फिरने में दिक्कत आती है, तो वो बच्चा ऑनलाइन बैठकर भी ये प्रोग्राम कर सकता है, डाटा कलेक्शन कर सकते हैं और अपने रिलेटिव्स के साथ मिलकर भी डाटा कलेक्शन कर सकते हैं। मेजर्स उन्हें खुद सोचने होंगे, अपनी कम्युनिटी में बैठकर उनके साथ मिलकर अगर आप मेजर्स को ढूंढेंगे कंजर्वेशन के, तो I am pretty sure कि सब लोग उनको इम्प्लाई भी करेंगे, अप्लाई भी करेंगे। तो आप उन्हीं लोगों के साथ मिलकर बैठिए, डिस्कस कीजिए और इसके लिए एक प्रोडक्टिव मेजर्स लेके आइए जो वो अप्लाई कर सकें अपने घर में और वाटर को कंजर्व कर सकें।
बिल्कुल, और मुझे इससे एक किस्सा भी याद आ रहा है, जब हम लोग स्कूल में हुआ करते थे तो भलाई का कार्य एक ड्राइव हुआ करती थी जिसमें मोहल्ले के जो घर हुआ करते थे, जो पूरी गली उस वक्त हुआ करती थी लेन में, आप किसी के घर में जाएं, उनकी कोई मदद करें, उन वो बदले में आपको कुछ पैसे देंगे, वो आप इकट्ठा करेंगे, उसके लिए एक पेपर मिलता था स्कूल से।
सो ये बाटर सिस्टम <laughs>
हाँ, आपको कुछ पैसे मिलेंगे, वो पैसे आपने कमाए हैं, आपकी गाढ़ी कमाई है जो आप अपने स्कूल में सबमिट करेंगे, फिर वो कहीं किसी सत्कार्य में लगाई जाएगी।
कहीं सत्कार्य में।
तो वो बड़ी अच्छी एक ड्राइव होती थी। मुझे लगता है आज शायद इस तरीके की ड्राइव ना हो, लेकिन ये जो आपने कहा, ये ड्राइव जैसे आप सोसाइटी में करते हैं या फैमिली में करते हैं, इसका असर बहुत ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि आज हम सोशल मीडिया के उस दौर में हैं जहाँ कोई भी चीज़ छिप नहीं सकती। आप कोई भी अच्छा कार्य करेंगे तो ज़रूर उसे सराहने वाले और उसको फॉलो करने वाले, उसको अनुसरण करने वाले तमाम मिल जाएंगे।
ये आपने बहुत अच्छा बोला कि कोई इसको रिकॉर्ड करता जाए, पूरा वीडियो बने आपका सर्वे लेने का, डिस्कशन का और मेजर्स का, तो आपके पास रिकॉर्ड भी रहेगा, ऑडियो विजुअल आपका चीज़ एक इकट्ठी हो जाएगी और सबको दिखाने के लिए, प्रेरणा देने के लिए बहुत बढ़िया मटेरियल बन जाएगा।
जी। जी। जी, जी। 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 बिल्कुल। जी। बिल्कुल। और सबसे अच्छी बात ये भी होगी कि आप जो भी ये एफर्ट करेंगे, आपकी जो सरकार है, आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो आपकी स-, सबसे पहले हेल्प करेगा, क्योंकि ऐसे ऑफिसर्स हैं आज जो ये चाहते हैं कि वो चीज़, चीज़ देखें। अभी हमने एक ऐसा उदाहरण भी सुना, अ, रेडियो पर कुछ दिनों पहले कि लाल किले के सामने एक दिल्ली पुलिस के जवान है जो अपनी पाठशाला चलाते हैं और उनको जो है उनके डीसीपी साहब खुद जो है, अ, सपोर्ट करते हैं और उन सभी बच्चों का एडमिशन दाखिला करा दिया गया है सरकारी स्कूल में ताकि वो पढ़ाई कर सकें।
राइट। सो, आजकल इनोवेशन को बहुत मौका मिल रहा है, तो हम जितना इनोवेट करेंगे उतना अच्छा रहेगा हमारे लिए, हमारे देश के लिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो आप पानी बचाने की, पानी बचाने की, की, की जो एक पहल है, पानी बचाने की तरफ जो भी आप कार्य करेंगे उसको ज़रूर जो है, अ, उसको नोटिफाई किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं होमवर्क सबमिट कैसे करना है, ये देख लेते हैं जल्दी से, फिर अपना सेशन हम कंक्लूड करते हैं। स्क्रीन पर देखिए प्रेजेंटेशन और इसमें आप देख पाएंगे how to submit the homework. आप अपना नाम लिखेंगे, अपनी क्लास, अपने स्कूल का नाम, एक्सपर्ट और टीचर का नाम लिखेंगे। आप अपनी टीचर के साथ साथ, अ, नम्रता जी का भी नाम लिख सकते हैं। क्लास 10th का Email ID फ्लैश हो रहा है। डेट ऑफ, अ, जो सबमिशन है वो आप भेजिएगा और अपनी फोटोग्राफ विच इज़ ऑप्शनल, यदि आप चाहें तो लगाइए, नहीं चाहें तो नहीं लगाएं, आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। चलिए अब हम अपना ये सत्र यहाँ समाप्त करते हैं। नम्रता जी आपका मैं बहुत बहुत शुक्रिया कहूँगा, बहुत ईजीली आपने ये सब एम्बोस्ड जो है, अ, मैप्स बनाए और घर का सामान, ताकि किसी को कुछ एड ऑन खरीदना ना पड़े, मितव्ययिता का भी यहाँ पर परिचय दिया आपने, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत आभार।
धन्यवाद। So recycle, reuse
yes and refuse.
and refuse.
<laughs> चलिए थैंक यू वेरी मच.
<laughs> धन्यवाद, थैंक यू.
ऑल राइट, हमारा ये जो सेशन है हम यहाँ बस समाप्त करने की ओर बढ़ रहे हैं। Before we conclude I would like to share the announcement of G twenty. Uh, we are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it, as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. इस, अ, पॉजिटिव नोट के साथ हम अपना ये सेशन यहाँ समाप्त करने जा रहे हैं। मधु, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज पूरा सेशन जो है साइन लैंग्वेज में इंटरप्रीट किया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम अपना ये सेशन यहाँ समाप्त कर रहे हैं। आप हमारे तमाम और सेशंस के लिए जुड़े रहिए और देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। नमस्कार।